साध संगत जी, प्रेम से कहना Dhan nirankar ji. स्वागत है आप सभी का आपके ही चैनल पर। हाजिर हूँ मैं आप सभी के लिए एक नई साखी लेकर। तो चलिए आज की साखी सुनते हैं। साध संगत जी, रामू एक माली था। शहर में एक बड़ी सी कॉलोनी में, जिसमें बहुत सारी कोठियाँ बनी हुई थी, वो वहाँ जाता और वहाँ की पांच सात कोठियों के बगीचे की खूब रखवाली करता। जिस जिसके घर में भी रामू काम करता, सब उससे बहुत ही खुश रहते थे। अब धनी राम नाम का एक सेठ था। रामू धनी राम सेठ के घर में भी माली का काम करता था। रामू जब भी धनी राम के घर के बगीचे में पौधों को पानी देता, मिट्टी खोदता, तो वे एक ऐसी जगह होती जिसमें से उसको एक कोने से मिट्टी के नीचे से थोड़ी थोड़ी आहट की आवाज़ आती कि जैसे कोई मिट्टी को नीचे से खटखटा रहा हो और बाहर निकलने की कोशिश कर रहा हो। रामू ने कई बार वो आवाज़ सुनी, लेकिन उसने उस तरफ ध्यान नहीं दिया। रामू ने सोचा शायद कोई जानवर होगा, लेकिन हर बार जब भी वो उस जगह जाता तो उसको आवाज़ ज़रूर आती। एक दिन रामू ने हिम्मत करके उस जगह को खोदा तो खोदते खोदते वो हैरान हो गया। उस जगह से एक बहुत ही सुंदर लड्डू गोपाल जी की मूर्ति निकली। अब रामू ने लड्डू गोपाल जी को बाहर निकाला। उनका शरीर गर्म था और वो मिट्टी से लथपथ थे। अब रामू को लगा कि शायद लड्डू गोपाल की सांसें भी चल रही हैं। ये देखकर वो हैरान हो गया। वो भागा भागा लड्डू गोपाल को लेकर घर के अंदर गया और धनी राम की पत्नी को जाकर बोला, सेठानी जी, ये देखिए, आपके बगीचे से मुझे ये लड्डू गोपाल जी मिले हैं। लड्डू गोपाल जी को देखकर धनी राम की पत्नी का रंग एकदम पीला पड़ गया। वो कहने लगी, तुम इन्हें निकाल कर क्यों लाए हो? तो रामू बोला कि वहां से मुझे रोज आवाज आती थी, आज मिट्टी को खोदा तो उसमें से ये निकले। मालकिन चीखते हुए बोली, बड़ी मुश्किल से मैंने इससे पीछा छुड़वाया था। साध संगत जी, धनी राम के दो बेटे थे। धनी राम की पत्नी अपने बेटों से बहुत प्यार करती थी। उन्हें सुबह उठकर तैयार करती, नहलाती, स्कूल भेजती। जब वो घर आते तो उन्हें खाना खिलाती, शाम को पढ़ाती, रात को खाना खिलाकर लोरी सुनाकर उन्हें सुलाती। धनी राम के घर में एक लड्डू गोपाल जी भी थे, जिसको धनी राम की माता जी बहुत मानती थी। अब धनी राम की माता जी के स्वर्गवास होने के बाद धनी राम ने अपने मंदिर में लड्डू गोपाल जी को बड़ी ही श्रद्धा से रखा था। अब धनी राम भी लड्डू गोपाल जी को बहुत मानता था, लेकिन धनी राम की पत्नी उसे लड्डू गोपाल की सेवा करना बड़ा मुश्किल लगता था कि सुबह उठकर इन्हें स्नान करवाओ तो मेरे बेटों को कौन नहलाएगा, बाद में इन्हें भोग लगाओ तो मेरे बेटों को कौन खिलाएगा, रात में मैं इनको सुलाऊं तो मेरे बेटों को लोरी गाकर कौन सुलाएगा। बेटों के प्यार में धनी राम की पत्नी अंधी हो चुकी थी। अब धनी राम को अपनी पत्नी की ये बात बहुत बुरी लगती थी। इसी कारण एक दिन धनी राम की पत्नी ने फैसला किया और अपने घर के बगीचे में जाकर लड्डू गोपाल जी को दबा दिया और अपने पति को बोल दिया कि लड्डू गोपाल जी चोरी हो गए हैं। लड्डू गोपाल जी के चोरी होने पर धनी राम बड़ा दुखी हुआ, लेकिन वो कर भी क्या सकता था। आज जब लड्डू गोपाल जी को लेकर रामू सेठानी के पास आया तो सेठानी चिढ़ गई, कहने लगी, तुम इसे निकाल कर क्यों लाए हो? रामू ने सेठानी से कहा, मालकिन अब मैं इनका क्या करूं? मालकिन ने कहा, तुम लड्डू गोपाल जी को अपने पास रखो और दफा हो जाओ, मेरे घर में आगे से आने की कोई ज़रूरत नहीं। क्योंकि सेठानी को डर था अगर ये सच मेरे पति को रामू ने बता दिया तो मेरे पति धनीराम मुझ पर बहुत गुस्सा करेंगे, और इसीलिए धनीराम की पत्नी ने रामू को नौकरी से ही निकाल दिया और अपने आसपास रहने वाले घर के लोगों को कह दिया, रामू चोर है, मैंने उसे अपने घर से निकाल दिया है, तुम लोग भी उसे निकाल दो। तो सभी लोगों ने धनीराम की पत्नी की बात पर विश्वास करके रामू को नौकरी से निकाल दिया। रामू इस बात से हैरान था कि मैंने ऐसा क्या कर दिया जो मुझे ये दिन देखना पड़ रहा है। वो कपड़े में लड्डू गोपाल जी को लपेटकर अपने घर ले आया। रोता हुआ अपनी पत्नी को इशारों में बताता है कि ये लड्डू गोपाल जी मुझे सेठानी के घर से मिले, लेकिन इनके मिलते ही मेरी नौकरी छूट गई, अब मैं इनका क्या करूं? अब रामू की पत्नी बड़े ही प्यार से लड्डू गोपाल जी को पकड़ती है और उनके शरीर पर लगी हुई मिट्टी को साफ करती है। फिर रामू की पत्नी ने लड्डू गोपाल जी को स्नान करवा के घर के कोने में बड़ी ही श्रद्धा के साथ नीचे कपड़ा बिछा कर रख दिया। रामू बहुत उदास था, उसे लग रहा था अब मेरे घर का गुजारा कैसे होगा। फिर उसने मन में सोचा कि इन लड्डू गोपाल के मिलते ही मेरी नौकरी चली गई, ये सब लड्डू गोपाल जी की वजह से हुआ है। लेकिन रामू को उसकी पत्नी ने समझाया कि लड्डू गोपाल जी तो भगवान हैं, ये सब देख लेंगे और जो होता है वो अच्छे के लिए ही होता है। रामू की पत्नी ने रामू से कहा, जो लड्डू गोपाल जी के शरीर से मिट्टी उतरी है इसे कहाँ रखूं? अब रामू उस समय गुस्से में था। वो बोला, अपने घर के बाहर जो आंगन है इसे वहां फेंक दो। अब रामू की पत्नी ने वैसा ही किया। रामू को चिंता की वजह से नींद नहीं आई कि मेरे घर का गुजारा कैसे होगा, लेकिन रामू की पत्नी आराम से सोई थी। ठाकुर जी को देखकर रामू की पत्नी को एक अजीब सा चैन मिला था और खुशी भी हुई थी, इसीलिए वो सुकून से सोई।
सुबह जब रामू उठा तो उसने देखा कि आंगन में जिस जगह पर लड्डू गोपाल जी के शरीर से मिट्टी उतार कर उसकी पत्नी ने फेंकी थी, उस जगह पर बहुत ही सुंदर फूल खिले हैं और उन फूलों की खुशबू पूरे मोहल्ले में फैल गई। सभी सोचने लगे कि आज मोहल्ले से ये कैसी खुशबू आ रही है। सब देखने आए तो रामू के आंगन में बहुत ही सुंदर फूल खिले थे। तभी उधर से एक व्यक्ति निकला। उसने रामू से कहा, तूने अपने आंगन में इतने सुंदर फूल खिलाए हैं, ये फूल तो बहुत ही कीमती हैं, बाजार में तो इसकी बहुत कमाई होगी। ये सुनकर रामू हैरान हो गया। वो हाथ जोड़कर ठाकुर जी के आगे आया और कहने लगा, मुझे माफ कर दीजिए जो मैंने आप पर शक किया, आपको तो सबका ख्याल है। रामू की पत्नी मंद मंद मुस्कुराने लगी कि मेरे पति को अब भगवान पर विश्वास होने लगा है। अब रामू ने कुछ फूलों को उठाकर पहले कुछ फूलों को लड्डू गोपाल जी के चरणों में रखा, बाकी के फूल वो बाजार में बेचने के लिए चला गया। उसे बहुत ही अच्छे दाम मिले। अब तो हर रोज ही रामू के आंगन में फूल खिलते, फूलों को बेचकर रामू माली से मालिक बन गया। रामू और उसकी पत्नी ने निश्चय किया था कि धनी राम की पत्नी ने अपने बच्चों की परवरिश की वजह से लड्डू गोपाल जी को मिट्टी में दबा दिया था, इसीलिए आज से लड्डू गोपाल जी ही हमारी संतान है। कहीं ऐसा ना हो कि हम भी अपनी संतान की वजह से लड्डू गोपाल जी की तरफ ध्यान ना लगा पाए, इसीलिए अब हमारी संतान केवल लड्डू गोपाल जी ही होंगे। अब तो रामू एक बहुत ही बड़ा फूलों का व्यापारी बन चुका था। उसने बहुत बड़ा आलीशान मकान ले लिया। एक दिन रामू जब घर पर नहीं था, उसकी पत्नी घर पर अकेली थी। तभी एक बूढ़ी औरत एक बहुत ही बुरी अवस्था में आई। उस महिला का शरीर बहुत कमज़ोर हो चुका था, उसे आंखों से कुछ नज़र भी नहीं आ रहा था। तभी वो रामू के दरवाजे पर आकर भूख की वजह से चिल्लाने लगी कि मुझे कुछ खाने को दे दो। उस बूढ़ी महिला से कमजोरी की वजह से खड़ा भी नहीं हुआ जा रहा था। वो बेहोश होकर गिर गई। रामू की पत्नी ने जल्दी से उस महिला को उठाया और अपने घर के अंदर ले गई। जब वो महिला उठी तो रामू की पत्नी ने उसे खाना खिलाया और उससे पूछने लगी कि तुम कौन हो। अब बहुत ही कमज़ोर होने के कारण वो बूढ़ी महिला रामू की पत्नी को कुछ भी ना बता पाई। जब रामू घर पर आया तब उसने उस बूढ़ी महिला को देखकर उसे पहचानने की कोशिश की। तभी उसको ध्यान आया कि ये तो वही धनीराम सेठ की पत्नी है। तभी रामू ने उनसे पूछा कि सेठानी जी, आपका ये हाल कैसे हो गया?
तो धनीराम की पत्नी ने रामू से कहा, तुम कौन हो भाई? रामू ने बताया, मैं वही आपका माली रामू हूँ जिस पर आपने चोरी का इल्ज़ाम लगाकर सारे मोहल्ले से नौकरी से निकलवा दिया था, लेकिन आपके मुझ पर बहुत उपकार हैं। आपके दिए हुए लड्डू गोपाल जी की वजह से आज मैं माली से मालिक बन गया। अब धनीराम की पत्नी ये सुनकर रोने लगी और रामू के पैरों में गिरते हुए बोली, मुझे लड्डू गोपाल के पास ले चलो। अपने बेटों की वजह से मैंने लड्डू गोपाल जी को ज़मीन में दबा दिया और आज मेरी उन्हीं संतानों ने मुझे घर से निकाल दिया। मेरे पति की मौत के बाद मेरे बेटों ने मुझे आंखें दिखानी शुरू कर दी। मेरा सब कुछ छीनकर अपनी पत्नियों के कहने पर मुझे घर से धक्के देकर बाहर निकाल दिया। शायद ही मेरे बुरे कर्मों का फल है जो मुझे ये सजा मिली है। अब धनी राम की पत्नी लड्डू गोपाल जी के चरणों में गिरकर जोर जोर से रोने लगी और कहने लगी, प्रभु मुझे माफ कर दो। अब ठाकुर जी तो बहुत ही दयावान और कृपालु हैं। रामू ने धनीराम की पत्नी को उठाया और कहा, सेठानी जी अब आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं, ये लड्डू गोपाल जी आपके बेटे की तरह ही हैं, आज से आप यहीं रहिए। साध संगत जी, ऐसे ही तो होते हैं भगवान। ये दातार, ये निरंकार, ये प्रभु जिस पर कृपा करता है उसे माला माल कर देता है और ये ईश्वर, ये दातार पाप करने वालों को भी माफ कर देता है। आप सभी को अगर आज की ये साखी अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। आप सभी से फिर मुलाकात होगी एक नई साखी के साथ। साध संगत जी प्यार से कहना धन निरंकार।